हेलो गाइस, मेरा नाम है फैज़ल खान और आप सबका स्वागत है geokhan यूट्यूब चैनल पे। आज से हम स्टार्ट करेंगे palaeontology and this is your lecture one. आज हम डिस्कस करेंगे fossil and its conditions of preservation. ठीक है, कुछ और भी बेसिक कंसेप्ट्स के बारे में बात करेंगे। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि हम इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, किस तरह से सीक्वेंस रहेगी और आपको palaeontology पढ़ना ज़रूरी क्यों है। देखो, आप क्या-क्या सीक्वेंस रहेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे सबसे पहले अपन समझने की कोशिश करेंगे fossil है क्या, कैसे प्रिजर्व होता है, ठीक है, और मोड्स क्या है प्रिजर्वेशन के। फिर अपन देखेंगे कि क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं, ठीक है। उसके बाद में कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज आएगा, कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज। उसके बाद में बाइनोमियल नोमेनक्लेचर देखेंगे। देन, अ, ऑर्गेनिक जो वर्ल्ड है उसका क्लासिफिकेशन देखेंगे into animal kingdom and plant kingdom. फिर एनिमल किंगडम को कैसे क्लासीफाई किया गया, प्लांट किंगडम को कैसे क्लासीफाई किया गया। उसके बाद में बेसिक टर्मिनोलॉजी अपन डील करेंगे, grade and body plan discuss करेंगे एंड देन हम स्टार्ट करेंगे इनवर्टिब्रेट palaeontology. और इनवर्टिब्रेट palaeontology को ख़त्म करके वर्टिब्रेट palaeontology पढ़ेंगे, माइक्रो palaeontology पढ़ेंगे और उसके बाद में जो मिसलिनियस टॉपिक्स हैं like mass extinction, Gondwana flora, Siwalik fauna, distribution of vertebrates, invertebrates and microfossils in the Indian subcontinent और स्पेसिफिकली इंडिया में अगर अपन बात करेंगे तो ये सारा का सारा आपका रहेगा। और इन लेक्चर्स के साथ में आपको एक अपडेट और है कि कंटेंट तो बढ़ाया ही है हमने प्रीवियसली अपलोडेड palaeontology lectures के कंपैरिजन में, लेकिन इसमें एक अपडेट ये किया है कि हमने हर वीडियो लेक्चर के एंड में एक क्विज ऐड करी है और उस क्विज में कम से कम पाँच क्वेश्चन होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दस क्वेश्चन होंगे। उस, उनसे आपको फ़ायदा ये होगा कि आप लेक्चर देख के फ्री हुए और आपने वो क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया और आपका रिवीजन वहीं पे हो गया, ठीक है। और एक आइडिया भी हो जाएगा कि एग्जामिनर एग्जाम्स में क्वेश्चन कैसे सेट करता है इस, अ, सब्जेक्ट से। अब ज़रूरी बात यह आती है कि why do we need to study palaeontology. तो अगर अपन पैलेंटोलॉजिस्ट के पर्सपेक्टिव में देखें तो पेलियो एनवायरमेंटल कंडीशंस को डेसिफर करने में बहुत हेल्प करता है। पेलियो टेम्परेचर कंडीशंस कैसी थी, पेलियो बेथीमेट्री कैसी थी, हाँ कहाँ पे ओशन है कहाँ पे नहीं था, जो, अ, रॉक्स के डिपोजिशनल एनवायरनमेंट है उसके बारे में बहुत अच्छे से बताता है। इसके अलावा पेलियो प्रोडक्टिविटी के बारे में बता देता है, क्लाइमेटिक कंडीशंस के बारे में भी बता देता है। तो कुल मिला के इसका इंपॉर्टेंस बहुत सारा है, ठीक है। लेकिन अपने को वो सब तो पढ़ना नहीं है, अपने को तो बस ब्रीफ टच देखना है कि भाई कौन से फॉसिल्स को किस तरह से यूज में लिया जाता है उसकी इकोलॉजी के बेसिस पे। लेकिन अपने एग्जाम के पर्सपेक्टिव से किस तरह से इंपॉर्टेंट है। आपके मोटा मोटे एग्जाम की अगर बात करें तो आपके मेन मेन एग्जाम कौन है, GATE, NET, GSI, prelims and mains, है ना, IIT, JAM, BHU entrance और डीयू एंट्रेंस। इसके अलावा UPSC, CSC, CSC mains optional में, आईएफओस, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस में ऑप्शनल के लिए। तो ये मेन मेन एग्जाम्स है। इसके अलावा आपकी यूनिवर्सिटीज़ के एग्जाम्स तो हैं ही, बीएससी में हो या एमएससी में हो, जहाँ कहीं भी आपको palaeontology पढ़ाई जाती है, ये सब्जेक्ट आपके ज़रूरी है। अब गेट में देखेंगे कम से कम छः नंबर के क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं। नेट में देखेंगे तो कम से कम पच्चीस से तीस क्वेश्चन डायरेक्टली और इनडायरेक्टली palaeontology से जुड़े हुए होते हैं। आप जीएसआई प्रीलिम्स में देखेंगे palaeontology से कम से कम पच्चीस मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और मेंस में तो आपको पता है पूरा का पूरा एक चालीस नंबर का सेक्शन है palaeontology का। फिर जेएम की बात करेंगे तो कम से कम आठ से नौ मार्क्स के क्वेश्चन palaeontology से होते हैं। बीएचयू डीयू एंट्रेंस में तो पूछो ही मत क्या हालत है। फिर आप यूपीएससी सीएससी में पूरा का पूरा एक सेक्शन है, ऐसे आईएफएस में भी पूरा का पूरा सेक्शन है। और ये कई सारे एग्जाम्स में गेम चेंजर की तरह काम करता है कि आप क्वालिफाई कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, इसका बड़ा रोल रहता है। तो palaeontology पढ़ना ज़रूरी तो है। आप अगर कंपटीशन में अच्छे रैंक लाना चाहते हैं या क्वालिफाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको palaeontology पढ़ना तो पड़ेगा। अब दिक्कत ये होती है palaeontology जब पढ़ते हैं ना तो इसमें चीज़ें समझ में नहीं आती हैं कि कहाँ से उठाएँ, कैसे पढ़ें, कैसे कनेक्ट करें और उसको एग्जाम में किस तरह से यूज़ करें, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है वो फैक्चुअल होता है। अब लोफोफोर ब्रेकियोपोड्स में मिलेगा तो उसी में मिलेगा, है ना, वाटर वास्कुलर सिस्टम इकाइनोडर्मेटा में मिलेगा तो उसी में मिलेगा। लेकिन इन चीज़ों को समझने के लिए एक जनरल palaeontology का प्लान होता है जिसको आप सिक्वेंशियल स्टडी में करते जाओगे, मज़ा आ जाएगा आपको पढ़ करके, ठीक है। हम वही करेंगे कि बिल्कुल एक सीक्वेंस में लेके चलेंगे और आपको सारी चीज़ें धीरे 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 क्लियर होती चली जाएँगी, ठीक है। तो ये तो है कि सब्जेक्ट पढ़ना ज़रूरी क्यों है और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। नाउ यहाँ पे जब भी कोई सब्जेक्ट पढ़ते हैं उसकी एक फंडामेंटल यूनिट ज़रूर होती है। जैसे आप मिनरलोजी पढ़ोगे तो मिनरलोजी में आपके पास में एक फंडामेंटल यूनिट है मिनरल, तो उस पूरी की पूरी मिनरलोजी उस मिनरल के इर्द गिर्द चलेगी। जब आप क्रिस्टलोग्राफी पढ़ेंगे तो क्रिस्टल के आसपास चलेगी, सेडिमेंटोलॉजी पढ़ेंगे तो सेडिमेंट के आसपास चलेगा, जब स्ट्रेटिग्राफी पढ़ेंगे तो पूरा का पूरा खेल जो है वो स्ट्राटा के अराउंड चलेगा, है ना। तो इसी तरीके से palaeontology में जो पूरा का पूरा खेल है वो fossil के आसपास चलता है, ठीक है। किसके आसपास? fossil के आसपास। तो ये fossil है क्या, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। लेकिन उससे पहले ये तो समझ लेते हैं ना कि palaeontology क्या है। Fundamental unit of the palaeontology we can say that the fossil, but palaeontology का मीनिंग क्या है वो तो समझ लेते हैं पहले। जैसे आप मिनरलोजी पढ़ने जाओगे तो पहले डिफाइन करते हो ना कि it is the scientific study of minerals, then you come up to the minerals, है ना। उसके बाद में जैसे सेडिमेंटोलॉजी पढ़ते हो तो आप पढ़ते हो कि scientific study of the सेडिमेंट्स, है ना। फिर आप देखते हो कि सेडिमेंट क्या है, कैसे ओरिजिनेट होता है, कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, कैसे डिपॉजिट होता है, फिर किस तरह के कंसेक्यूटिव चेंजेस उसके अंदर आते हैं और उसका कंसिक्वेंसेस क्या है, एक फॉर्मेशन ऑफ सेडिमेंट्री रॉक। इसी तरीके से आपका palaeontology भी सिस्टमेटिक मैनर में है और लॉजी लगा हुआ है, ओलॉजी लास्ट में लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि systematic study of the life. और यहाँ पे प्रेजेंट लाइफ की तो बात कर नहीं रहे हैं, किसकी कर रहे हैं, पास्ट लाइफ की। अब आप बोलेंगे पास्ट लाइफ की कैसे, तो जब अपन palaeontology का ब्रेकडाउन करेंगे तो अपने को इसमें दो चीज़ें मिलती हैं, paleo plus ontology. Paleo means क्या होता है, समथिंग ओल्डर, समथिंग ओल्डर और एंसाइंट, एंशिएंट भी बोल देते हैं। और ontology means studying the life और study of life, studying the life. तो एक मीनिंग देखें ब्रॉडर सेंस में तो palaeontology का मतलब क्या होता है कि स्टडिंग दी पास्ट लाइफ, और जो हमसे पहले रह के चले गए उनके किसी तरीके के रिमेन्स अगर अपने को मिलते हैं तो उनकी स्टडी करने की अपन कोशिश करते हैं। नाउ आप सबसे फंडामेंटल क्वेश्चन दिमाग में आता है कि जो हमसे पहले रह के चले गए, कितने टाइम पहले रह के चले गए, कितने टाइम पुरानी लाइफ के बारे में अपन बात कर रहे हैं। एक चीज़ पता कैसे चलेगा कि जो चीज़ आप स्टडी कर रहे हो वो किसी लाइफ से रिलेटेड है, तो यहाँ पे आपके पास में कुछ सेट ऑफ कंडीशंस आती हैं। जैसे आप मिनरल डिफाइन करते हो ना, मिनरल के लिए बोलते हो कि सॉलिड होना चाहिए, होमोजीनियस होना चाहिए, नेचुरली अकरिंग होना चाहिए, इंटरनल एटॉमिक स्ट्रक्चर उसके फिक्स होनी चाहिए, एक certain range of chemical composition होना चाहिए। ये सारी चीज़ें कोई सब्सटेंस फुलफिल करता है तो आप उसको मिनरल बोल देते हैं। And then aggregate of the mineral is called rock. आप आ गया ना, कोई भी ऑब्जेक्ट को आप जैसे ये मार्कर है तो इसको आप मिनरल नहीं बोलेंगे। क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि मैन मेड है, है ना, तो नेचुरल नहीं है, बाकी सारी चीज़ें तो फुलफिल करता है। समझ में आ रही है ना बात? ऐसे ही क्या होगा कि जो लाइफ की स्टडी अपन करना चाह रहे हैं वो जो अपने को मिल रहा है सब्सटेंस रिमेन्स के फॉर्म में या कोई ऑब्जेक्ट मिल रहा है वो लाइफ से रिलेटेड है या नहीं, ये कैसे पता चलेगा? ठीक है, उन चीज़ों के बारे में अपने पहले डील करते हैं, उसके बाद में इसको आगे बढ़ाते हैं। देखो अब अपने एंसाइट लाइफ या study of the past life ये कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे एक टर्मिनोलॉजी आती है fossil. We can study the past life with help of fossils. Now what is fossil? ठीक है, तो लैटिन लैंग्वेज का वर्ड है जिसका मीनिंग होता है anything, anything that can be dug up और extracted from the earth surface. Simple सी डेफिनेशन आ गई इसकी, anything that can be dug up और extracted from the earth surface. इसका मैं आपको डायग्रामेटिक व्यू बताऊं तो ये हम हमारी अर्थ सरफेस है, आप सरफेस से डाउन की तरफ जाओगे, आप एक कोई भी प्रोसेस लेके आए, कोई भी एक ऐसा इक्विपमेंट लेके आए जो यहाँ से चीज़ें बाहर निकाल सके। ठीक है, यहाँ पे बाहर निकाल दिया आपने।
और इसको क्या बोल रहे हैं कि लिटरल मीनिंग के हिसाब से तो यही fossil है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। ये डेफिनेशन अपने आप में थोड़ी सी वेग है, अस्पष्ट है, क्लियर कट नहीं है। कैसे? जैसे आप यहाँ से कुछ भी निकाल रहे हो तो अपने को पता है कि ये मिनरल हो सकता है, है ना, ये रॉक हो सकती है, ये हाइड्रोकार्बन भी मिल सकता है, क्या पता आपकी किस्मत बहुत तकड़ी हो, या फिर ये कोल हो सकता है, है ना, हो सकता है कि वाटर ही हो, ग्राउंड वाटर, हो सकता है कि सॉइल ही हो, है ना, हो सकता है कि प्लांट डेब्रिस हो, हो सकता है कि सिर्फ आपको मड ही मिले, हो सकता है कि यहाँ पे कोई ग्रेवयार्ड रहा हो और पुराने टाइम के लोगों ने जिनको दफनाया हुआ हो वो चीज़ बाहर निकल आए, कंकाल वगैरह का हिस्सा निकल आए। तो anything that can be dug up और extracted from the earth surface can not be called as fossil. इसका मतलब क्या है कि हमें किसी भी ऑब्जेक्ट को fossil बोलने के लिए एक सेट ऑफ कंडीशन तो चाहिए, प्री रिक्विजिट्स तो चाहिए कि यार ये तीन चार कंडीशंस कोई ऑब्जेक्ट फुलफिल कर देगा तो उसको मैं fossil बोल सकता हूँ। समझ में आगे बात? तो यहाँ से अपन स्टार्ट करते हैं fossil की डेफिनेशन को समझने का हिस्सा। देखो, किसी भी, अब जब तक अपन उस ऑब्जेक्ट से वो कंडीशन फुलफिल नहीं करवा लेंगे तब तक उसको fossil नहीं बोलेंगे, सिर्फ एक ऑब्जेक्ट ही कंसिडर करेंगे। अब मान लो कि यही ऑब्जेक्ट को अगर मिनरल बोलना होता तो मेरे पास कंडीशंस है ना कि सॉलिड होना चाहिए, होमोजेनियस होना चाहिए, नेचुरली बना होना चाहिए, ये वो फलाना निकाला। वैसे ही fossil बोलने के लिए भी आपके पास में क्या है, कंडीशंस हैं। अब वो कंडीशंस क्या क्या है, और कोई ऑब्जेक्ट जब तक इन कंडीशंस को फुलफिल नहीं करेगा तब तक हम उसको fossil नहीं बोलेंगे। तो इसमें पहली कंडीशन जो है वो ये है कि द ऑब्जेक्ट और the concern object must possess some direct और indirect relation with an organism. अब आप बोलोगे कि कोई भी ऑर्गेनिज्म से डायरेक्ट रिलेशनशिप और इनडायरेक्ट रिलेशनशिप कैसे डिफाइन करते हैं। डायरेक्ट रिलेशनशिप का मतलब समझोगे, जैसे मान लो कि कोई उसकी हड्डी का टुकड़ा मिल गया, bone of piece, bone of jaw, bone of claw, मतलब पीस ऑफ क्लॉज, है ना, जो पंजे हैं उनका कोई टुकड़ा मिल जाए, जबड़े का कोई टुकड़ा मिल जाए, हड्डी का कोई टुकड़ा मिल जाए, स्केलेटन का कोई पार्ट मिल जाए, जिससे हम रिलेट कर पाएँ कि ये किसी ऑर्गेनिज्म का रहा होगा। समझ रहे हो? इनडायरेक्ट रिलेशनशिप में कैसा होगा कि मान लो कि कोई ऑर्गेनिज्म वो बिल बना के रह रहा है, तो बिल जहाँ पे बना हुआ दिखेगा तो अपन बोल देंगे ये किसी लाइफ से रिलेटेड है, या किसी चलने के, फिरने के, रेंगने के निशान मिल जाए, या किसी टनलिंग या शाफ्टिंग के निशान मिल जाए। समझ रहे हो ना? जैसे मान लो कि कोई सरफेस है, ये आपकी मडी सरफेस है, मडी सरफेस समझते हो ना, मडी सरफेस है, ठीक है, और ये कंसोलिडेटेड नहीं है, सॉफ्ट है, और इसके ऊपर डायनासोर चला, ठीक है, डायनासोर चला, और डायनासोर तो बहुत बड़ा होता है इसलिए सिर्फ पैर बना रहे हैं। तो अब ये डायनासोर चलेगा तो इसके पैर के निशान जो हैं वो इस सरफेस पे आ जाएंगे। मान लो कि कोई मडी सरफेस है, उसके ऊपर आप चल रहे हो, चलोगे तो आपके पैर का निशान उसके ऊपर आ जाएगा, तो फुटप्रिंट्स मिल जाए, है ना। तो कोई फुटप्रिंट्स हो या वही है जबड़े का टुकड़ा, कोई हड्डी का टुकड़ा, कोई पंजे का टुकड़ा, ये डायरेक्ट रिलेशनशिप में आ जाएंगे। चलने के, फिरने के, रेंगने के फुटप्रिंट्स के निशान जो हैं वो आपके इनडायरेक्ट रिलेशनशिप में आ जाएंगे। तो एक चीज़ तो ये हो गया कि कोई भी जो कंसर्न ऑब्जेक्ट है जिसको आप fossil बोलना चाहते हैं वो किसी ना किसी ऑर्गेनिज्म से जुड़ा हुआ होना चाहिए। वो डायरेक्ट रिलेशनशिप भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी हो सकता है। और डायरेक्ट रिलेशनशिप में क्या-क्या आ जाएगा आप सोच सकते हो आराम से। आप इनडायरेक्ट में क्या-क्या आ जाएगा ये भी आप आराम से सोच सकते हो, ठीक है। अब जैसे आपसे पूछा, अब दूसरी कंडीशन जो है वो ये है, the concern object must be preserved by, concern object must preserve, must be preserved by natural processes, natural processes. आप बोलोगे कि ये नेचुरल प्रोसेसेस का मतलब क्या है। जैसे इसका एक आपको आर्टिफिशियल एग्जांपल बताता हूँ कि कोई ऑर्गेनिज्म आर्टिफिशियल प्रोसेसेस से प्रिजर्व्ड हो रहा है तो उसको अपन नेचुरल से कैसे समझते हैं। जैसे अपने पास में ममी ऑफ इजिप्ट है, ममी ऑफ इजिप्ट नाम सुना है, मिस्र की मम्मियाँ, ये आर्टिफिशियली प्रिजर्व करी जाती है, ठीक है। हालांकि इनका डायरेक्ट रिलेशनशिप है ऑर्गेनिज्म से, किसी इंसान के शरीर ही तो है वो, है ना, ह्यूमन बॉडी तो है, लेकिन still they are preserved by artificial processes, that's why we are not considering mummy of Egypt as a fossil, है ना। तो एक दूसरी फंडामेंटल कंडीशन जो आपके सामने आती है कि जो artificial object, artificially preserved objects हैं उनको हम कभी भी fossil नहीं मानेंगे। तो आप बोलोगे कि एक कोई नेचुरल प्रोसेस से बने हुए एग्जाम्पल बताओ। जैसे मान लो कि यहाँ पे बहुत सारी लाइफ रह रही है, ठीक है, अचानक से बहुत सारा मलबा आया, ठीक है, मान लो कि कोई लैंडस्लाइड हो गई, ठीक है, तो लैंडस्लाइड होगी तो ये सारे के सारे क्या होंगे, बरीड हो जाएंगे, और बरीड हो जाएंगे तो यहाँ पे जितना भी मलबा होगा इन सब के अंदर ये क्या होंगे, इनकॉर्पोरेटेड हो जाएंगे, दम घुटने से बेचारे मर भी जाएंगे, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी क्या एक नेचुरल प्रोसेस है। या फिर मान लें कि ये ओशनिक बेसिन है, ये ओशनिक बेसिन का बॉटम है, है ना, ओशन फ्लोर है, यहाँ पे बहुत सारी लाइफ रह रही थी, अचानक से सेडिमेंट्स आए बहुत सारे। अब सेडिमेंट्स क्या होते हैं वही मैं आपको बता देता हूँ। बहुत सारे सेडिमेंट्स आए और यहाँ पे सेटल डाउन हो गए। तो अब ये जो सेडिमेंट्स का पार्ट हो जाएंगे, ये लाइफ जो होगी पूरी की पूरी, क्योंकि ये बरीड हो चुकी होगी, है ना। तो जब यहाँ से जो रॉक बनेगी अपने पास में अल्टीमेटली, उस रॉक के अंदर इन ऑर्गेनिजम्स के क्या मिलेंगे, रिमेन्स मिलेंगे। तो इनको भी अपन क्या बोलेंगे, fossil.
समझ में आ गया। लेकिन ये जरूरी है क्या कि अब जैसे ये हो गया कि दो रिलेशन हो गए कि एक तो कंसर्न ऑब्जेक्ट है वो डायरेक्ट रिलेशनशिप शो करे ऑर्गेनिज्म से या इनडायरेक्ट रिलेशनशिप शो करे, दूसरा कि ये नेचुरल प्रोसेस से प्रिजर्व होना चाहिए, तीसरा ये भी त-, ये दो कंडीशन सफिशिएंट है क्या? जैसे आपसे पूछा जाए कि ये जो remains of Indus and Nile civilization मिल रहे हैं, remains of Nile and Indus civilization, are they fossil? इनको fossil कंसिडर कर सकते हैं क्या? तो जवाब आएगा कि नहीं कर सकते। लेकिन आप बोलोगे कि ये तो डायरेक्ट रिलेशनशिप भी शो करते हैं ऑर्गेनिज्म से और इनडायरेक्ट रिलेशनशिप भी शो करते हैं और नेचुरल प्रोसेस से प्रिजर्व्ड हुए हैं, तो इनको हम fossil क्यों नहीं बोलेंगे? तो यहाँ पे एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी और कंडीशन और आती है, उसको अपन बोलते हैं the concern object, concern object must be of prehistoric nature. अब यहाँ से प्रीहिस्टोरिक नेचर का क्या मीनिंग है? प्रीहिस्टोरिक का मतलब आप जैसे हिस्ट्री में पढ़ते हैं वो यहाँ पे अपन कंसिडर नहीं कर रहे हैं। प्रीहिस्टोरिक का मतलब अपन जियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में बात करना चाहते हैं, और जियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में जो बात करेंगे तो कंसर्न ऑब्जेक्ट है वो एटलीस्ट 10,000 ईयर ओल्ड होना चाहिए। आप बोलोगे 10,000 ईयर ओल्ड क्यों होना चाहिए, ऐसी क्या समस्या है, ऐसी क्या ज़रूरी है कि हम उसको 10,000 ईयर ही ओल्ड माने, है ना। हम 5,000 साल भी तो पुराना मान सकते हैं, हम 2,000 साल पुराना भी मान सकते हैं, हम 8,000 साल पुराना भी मान सकते हैं, 10,000 साल ही पुराना मानने की क्या ज़रूरत है? तो यहाँ पे ये इसका आंसर देती है अपने को जियोलॉजिकल टाइम स्केल। आप बोलोगे कैसे जियोलॉजिकल टाइम स्केल इसका आंसर कैसे देगी? इसका सिंपल सा रीज़न ये है कि हमारे जियोलॉजिकल टाइम स्केल में जो यंगेस्ट इपोक है होलोसिन, ठीक है, इसकी एज कितनी होती है? 0.01 मेगा एनम। और जब आप इस 0.01 मेगा एनम को कन्वर्ट करोगे ईयर्स में तो 0.01 मेगा का मतलब है 10 की पावर 6 और एनम मतलब यहाँ पे ईयर्स लिख दे रहा हूँ। जब इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये कितना आएगा? 10,000 ईयर्स आएगा। तो जो भी अपने को ऑब्जेक्ट मिल रहा है जिसको अपन fossil बोलना चाह रहे हैं, तो उसको मैं जियोलॉजिकल स्टडीज़ के लिए यूज़ करूँगा ना, तो कम से कम मैं उसको जियोलॉजिकल टाइम स्केल में फिट तो कर पाऊँ, है ना। इसलिए अपने फंडामेंटल कंडीशन क्या है कि the concern object must be of prehistoric nature, और प्रीहिस्टोरिक नेचर का मतलब क्या है कि वो कम से कम 10,000 साल पुराना हो। तो इसका मतलब ये है कि remains of Nile and Indus civilization अगर ये 10,000 साल पुराने होते तो वो फॉसिल्स का पार्ट होते, हाँ ऑब्वियसली वो fossil कहलाते, लेकिन अभी नहीं है। हो सकता है कि आने वाले 5,000 साल बाद में हम इनके रिमेन्स को fossil बोलना चालू कर दें, लेकिन हाल फिलहाल में नहीं बोलेंगे। तो आप बोलोगे कोई एक एग्जाम्पल बता दो fossil का जो इन तीनों कंडीशन को प्रिजर्व, अ, तीनों कंडीशन को फुलफिल करता हो। तो इसका सिंपल सा आंसर है निएंडरथल्स।
Neanderthals and stone tools used by them are considered as example of fossil. अब आपके पास में एक ऑब्जेक्ट था, उस ऑब्जेक्ट के ऊपर आपने ये तीनों कंडीशन अप्लाई करी। पहली कंडीशन ये देखी कि वो कंसर्न ऑब्जेक्ट जिसको आप fossil बोलना चाह रहे हो वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रिलेशनशिप शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है किसी ऑर्गेनिज्म के साथ में। दूसरी कंडीशन आपने ये देखी कि वो नेचुरल प्रोसेस से प्रिजर्व हुआ है या कोई आर्टिफिशियली प्रोसेस से वो प्रिजर्व किया गया है। तीसरी कंडीशन आपने ये देखी कि वो प्रीहिस्टोरिक नेचर का है कि नहीं। प्रीहिस्टोरिक नेचर का मतलब क्या हो गया कि वो दस हज़ार साल पुराना है या नहीं है। अगर दस हज़ार साल पुराना है तो उसको हम fossil कंसिडर कर सकते हैं। और एक टिपिकल एग्जांपल अपन ने मान लिया कि Neanderthals and the stone tool use by them. अब निएंडरथल्स कौन थे, इसको अपन डिस्कस करेंगे जब वर्टिब्रेट palaeontology पढ़ेंगे और बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसके कई सारे सेगमेंट्स में क्लासिफिकेशन भी आएंगे। ठीक है लाडले, तो यहाँ तक I hope कि आपको fossil की डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। Fossils are actually direct और indirect remains of past life preserved by natural processes and are of prehistoric in nature. यह आपकी एक वेल कंस्ट्रक्टेड डेफिनेशन हो गई फॉसिल्स की। अब इस लेक्चर में अपन इतना ही रखते हैं, एक डेफिनेटिव पोर्शन आपको समझ में आ गया होगा। Now next lecture में अपन डिस्कस करेंगे कि how the dead organisms are converted into और ट्रांसफॉर्म इनटू फॉसिल्स। तो कंडीशन ऑफ प्रिजर्वेशन आएंगे, उससे पहले अपन और कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में बात करेंगे and then we will start the condition of preservation. So thank you so much for watching this video lecture and all the very best for your examinations. ये आपके पांच क्वेश्चन है क्विज के। वैसे तो बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस नहीं है क्योंकि सिर्फ डेफिनेशन ही अपन ने डिस्कस करी है, लेकिन फिर भी आपको कितना समझ में आया और इन चीज़ों को आप कितनी अच्छी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, ये आपका एक थोड़ा सा प्रैक्टिस हो जाएगा। तो इन क्वेश्चंस का आंसर देना। पहला क्वेश्चन है why remains of Indus civilization are not considered as fossils. दूसरा mummy of Egypt are fossils, ये क्वेश्चन मार्क है। If yes then justify, if not then explain it. तीसरा क्वेश्चन है what are the fossils. तो ये तो डेफिनेशन ऊपर ही लिखी हुई है, लेकिन आप इसको अपनी लैंग्वेज में भी लिखना चाहें तो एक बार लिख के देख सकते हैं कि आपको जितना समझ में आया उसको आप अपनी लैंग्वेज में कैसे लिख सकते हैं। चौथा क्वेश्चन है what do you mean by prehistoric in nature in definition of fossils and why is it so. तो ये आपको समझ में आना चाहिए कि हम प्रीहिस्टोरिक नेचर का क्या मीनिंग ले रहे हैं और क्यों ले रहे हैं, उसको आप अपनी लैंग्वेज में लिख के देखो, आपको अच्छा लगेगा। फिर what do you mean by palaeontology, simplest आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि आप समझते क्या हो palaeontology से, तो ये कुछ चीज़ें हैं, कुछ क्वेश्चन है, इनका आंसर आप दीजिए, फिर आगे बात करते हैं।